Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
जो हमारे भारत के बहुत ज़्यादा बड़े बड़े बुद्धिजीवी, बड़े अकलमंद और जिन्होंने अपना पूरा ज़िंदगी बाबा साहब को पढ़ने में लगा दिया और जो दुनिया भर को शिक्षा देते हैं, ज्ञान देते हैं और काम करते हैं, और जब वो जाति पर बहस करते हैं और आधा घंटा पैंतालीस मिनट बर्बाद करते हैं और उनको छूट दे दी जाए तो पूरा दिन और पूरी रात लगे रहे। और जाति पर इतना ज्ञान है लोगों को, इतना ज्ञान है कि अगर दस साल तक भी उनको बहस कराते रहे तो जाति में बहस करते रहेंगे। और उनसे पूछो नतीजा क्या आया तो कहते नतीजा ज़ीरो। तो फिर बाबा साहब को पढ़ा क्या आपने? और बाबा साहब को समझे क्या? और बाबा साहब को पढ़े और समझे तो जाने क्या बाबा साहब से? जब बाबा साहब की बात नहीं मानते तो करते रहो पूरी ज़िंदगी बहस। ये मूर्खों की तरह जो हमको लगा रखा है उन अकलमंद लोगों ने कि इनको ऐसे ऐसे काम दे दो जो है ही नहीं और ये उसी में बहस लगे लगे रहेंगे। तो सारे पीएचडी होल्डर, सारे डॉक्टरेट, सारे अकलमंद सबके सब जाति की बहस में लगे रहते हैं। और बाबा साहब ने एनिहिलेशन ऑफ़ cast में साफ़ साफ़ कहा है कि जाति मन की उपज है, मन से पैदा हुई है। ये सेंटेंस समझ में नहीं आता हमारे विद्वानों को, फिर भी उस पर लगे रहते हैं, लगे रहते हैं, लगे रहते हैं और लोगों को लगा के रखते हैं। और जिसको दुश्मन कहते हैं उसका पूरी तन मन से काम करते हैं और इस पर लड़ते भी हैं और विद्वान भी, पूरी विद्वता भी दिखाते हैं। जब जाति मन से पैदा हुई है और जाति पर आप बहस करते हो तो जाति मज़बूत होती है। तो एक सेंटेंस बाबा साहब का समझ लेना चाहिए, इसको मान लेना चाहिए कि ये मन से पैदा हुई है, ये है नहीं कहीं। और अगर है तो आप आप में से जो भी पूरे भारत में, पूरी दुनिया में कोई माई का लाल है तो वो ये बता दे कि पहली जाति या उसकी जाति पैदा कैसे हुई और कब हुई है। और इसका जवाब लेके आए, उसके बाद फिर आके बहस करे तो बेहतर है। अपनी जाति का तो पता नहीं कहाँ से पैदा हुई और कैसे पैदा हुई, और बाबा साहब की सुनते नहीं कि बाबा साहब ने साफ़ कहा है कि ये मन का भ्रम है, मन से पैदा हुई है और ये खत्म भी मन से होगी, और इसको बहस कर करके खत्म करने पर लगे रहते हैं, बहस कर करके खत्म। और जो बाबा साहब ने काम कहा है कि संगठित रहना है, उस पर काम नहीं करेंगे। मतलब संगठित रहने पे कोई बात नहीं करेंगे और फालतू की चर्चाएँ करेंगे तो जान नहीं बचने वाली। जो काम करने के लिए कहा है बाबा साहब ने, महापुरुष ने, जब फ़ोटो उनका लगाते हो, झंडा उनका लगाते हो, जय भीम का कहते हो और क्रांतिकारी जय भीम करते हो, तो भी क्रांतिकारी जय भीम बहस करने से नहीं होती है। हमारे अधिकतर लोगों ने पूरा जीवन बहस में लगा दिया और काम नहीं किया।
और जो पीएचडी होल्डर और जो डॉक्टरेट और जो बड़ी बड़ी डिग्रियाँ लेके बैठे हैं, वो तो बहस के अलावा कोई काम ही नहीं करते। इसलिए बाबा साहब भी खूब रोए उनके लिए, साहब Kanshiram भी खूब रोए, और भैया आप भी खूब रो रो लेना। कुछ नहीं होने वाला उनसे। यहाँ जो होगा वो तब होगा जब आदमी काम करेगा, बहस से और भाषण से कुछ नहीं होने वाला। सारा काम बाबा साहब करके गए हैं, सारा काम बुद्ध करके गए हैं, सारा काम पेरियार करके गए हैं, सारा काम ऑलरेडी है और किसी को समझ में नहीं आती है तो साहब Kanshiram भी करके गए लेटेस्ट है। तो उस पर चलना है तो चलेगा कौन? और जब चलोगे नहीं तो फिर तो मरने की तैयारी करो, फिर तो कुछ होगा नहीं। ये जो कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट सीधा साधा कंसेप्ट है और ये उन्हीं का कंसेप्ट है महापुरुषों का। कोई नई तिजोरी नहीं खोली गई है, कोई नया दिमाग नहीं लगाया गया है, कोई यहाँ इतना ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। जब ऑलरेडी सब कुछ दे रखा है तो हमारा काम है चलने का। बुद्ध के पास में बहुत सारे लोग आते थे, कुछ तो गधे आते थे जो बहस करते थे, बुद्ध ने कभी जीवन में उनसे बहस नहीं करी। और जो बहस में पढ़ते थे उसको तो वो कहते थे ये बाल है, मूर्ख है, मूर्ख, तो बहस में नहीं पढ़ने देते थे। तो बहस में जो टाइम खराब करते थे उन दोनों को कहते थे मूर्ख है ये, वो कभी नहीं पढ़ते थे। एक आते थे जो उनसे वाद विवाद करने आते थे तो वो समझ जाते थे कि ये वाद विवाद करने आया है या जीतने हारने आया है, तो जीतने हारने वाले से वाद विवाद नहीं करते थे। और जो सच में प्रश्न पूछने आता था उसका वो पूरा समाधान देते थे। तो सारे समाधान हमारे महापुरुषों ने दिए हुए हैं। तो एक बार किसी ने पूछा उनसे कि यहाँ आपकी सभा के अंदर इतने सारे लोग आते हैं, ये सारे सारे मोक्ष प्राप्त क्यों नहीं करते, सारे सारे दुखों से मुक्त क्यों नहीं हो जाते? तो उन्होंने कहा कि तुम कहाँ से आए हो? तो उस व्यक्ति ने कहा कि मैं तो सावित्री से आया हूँ। तो बोले ठीक है, तुम सावित्री से आए हो, अगर मैं तुम्हें सावित्री का रास्ता बता दूँ कि यहाँ से यहाँ तक है तो तुम पहुँच जाओगे? तो वो कहने लगा जी कैसे पहुँच जाएँगे, वो तो चलना पड़ेगा, चलूँगा तो पहुंचूँगा, रास्ता तो मुझे दिखाई देता है, मैं तो वहाँ से आया भी हूँ। तो बोले बस मैं मार्ग बताता हूँ, मार्ग पे चलना सब लोगों को पड़ेगा, जो जितना चलता है उसको उतना फायदा है। ये सारा मार्ग बाबा साहब Ambedkar बता के गए हैं, चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के गए हैं, संगठित रहना है, संगठित रहना है, संगठित रहना है। और लोगों के लिए उन्होंने कहा शिक्षित रहना है, तो शिक्षित का तो समझ लिया कि डिग्री लेनी है, और डिग्री ले लेके घर में बैठ गए और बाबा साहब से कह दिया कि आपकी बात मान ली, डिग्री हमारे पास आ गई और कुछ करना नहीं है। अरे भाई डिग्रियाँ ले ली है तो इकट्ठा भी तो करना है, इकट्ठे भी तो होना है। बड़ी उम्मीद लगाई थी बुद्धिमान लोगों से, नहीं आते बुद्धिमान लोग तो भाई कम बुद्धिमान सही, बेवकूफ लोग ही सही, अगर बेवकूफ भी इकट्ठे हो जाते हैं तो भी बुद्धिमान पे भारी पड़ जाते हैं। तो इकट्ठा होना है और फिर संघर्ष करना है, और संघर्ष भी बड़े संवैधानिक तरीके से बताया हुआ है।
तो ये सारी चीज़ें जो भी हैं, इसको करेगा कौन? और अगर आप इसको दो साल बाद करोगे, तीन साल बाद करोगे, चार साल बाद करोगे, और खुद ही कहते हो संविधान तो जा रहा है, संविधान तो जा रहा है, भाई संविधान के जाने के बाद कर लेना, फिर इसका करेगा फ़ायदा भी क्या? ये ठीक ऐसे हो जाएगा कि भाई रोटी खाने वाला चला गया तो रोटी का करोगे क्या? मुझे खाने वाला नहीं कोई। आप इकट्ठे भी हो गए और जब संविधान उसको लागू नहीं कर सकता तो इकट्ठे होने का फ़ायदा क्या है? तो ये टाइम बाउंड प्रोग्राम है। छह महीने हमने इस बात में लगाए कि हम आपस में एक दूसरे से परिचय करें और बातचीत करें। तो हम बातचीत कर रहे हैं, परिचय कर रहे हैं। छह महीने तो हमने इस बात में लगा दिए कि हम इस बात का यकीन दिला सकें कि भाई ये जो समण संघ है, इसमें कोई नेता नहीं होता और ना ही नेता कभी होगा। छह महीने हमने इस बात में लगा दिए कि भाई समण संघ में कभी भी ना पैसे पहले लिए गए हैं बुद्ध से पहले, ना बुद्ध के समय, ना बुद्ध के बाद, ना अब लिए जाएँगे, पब्लिक से पैसे नहीं लिए जाएँगे। छह महीने हमने इस बात में लगा लगा दिए कि भाई समण संघ कभी ज़िंदगी में राजनीति में ना पहले गया है और ना ना कभी जाएगा। छह महीने इस बात में लगा दिए लोगों को ये यकीन दिलाने में कि भाई समण संघ का नेता जो होता है, समण संघ ही होता है। छह महीने इस बात में लगा दिए सीखने और सिखाने में कि यहाँ सामूहिक निर्णय होता है, अकेले व्यक्ति का निर्णय नहीं होता, अकेला व्यक्ति भाड़ में जाए। यहाँ कितने अकेले आए कितने चले गए, अकेले व्यक्ति नहीं चलती। जो यहाँ नेता बनने आते हैं वो यहाँ मत्था मार के और सर फोड़ के चले जाते हैं, बहुत आए बहुत चले गए और बहुत जाएँगे भी। तो यहाँ वही लोग बचे जिनको समण संघ समझ में आ गया। तो समण संघ में ये बात बताने में छह छह महीने लग गए कि भाई हर एक आदमी को खुद खर्चा करना है अपनी जेब से, कोई खर्चा आपके लिए इकट्ठा करके नहीं देगा, ऐसा नहीं चलेगा पैसा कहीं से आए और वो आप खर्च करो तो फिर तो आप पैसे वाली गुलामी करोगे। तो सबको रोटी अपनी खानी है, सबको अपने किराए से आना है और सबको खुद आना है। तो छह महीने इस बात में लगा दिए कि हर व्यक्ति को काम करना पड़ेगा भाई, चाहे कोई कितना ही बड़ा आदमी है, चाहे कोई कितना छोटा आदमी है, काम सबको करना पड़ेगा और काम पूरी शिद्दत से करना पड़ेगा और पूरा करना पड़ेगा। तो छह महीने इस बात में लगे हैं हमें। तो छह महीने इस बात में लगे हैं कि हम आपस में एक दूसरे की बात सुने और उस बात के लिए तैयार हो जाएँ। अभी भी कुछ लो, लोगों को लगता है कि यहाँ नेतागिरी हो सकती है तो वो ट्राई कर लें, वो इसका इंतज़ाम कर लें, देख लें और अपना मत्था फोड़ा निकल लें यहाँ से। क्योंकि यहाँ किसी भी हालत में ये संघ है और संघ के नियम को समझ लें। संघ का नियम है, अपरिहार्य नियम है कि सामूहिक डिसीज़न होगा और सामूहिक डिसीज़न बहुमत से पास होगा और उस बहुमत के डिसीज़न को मानना पड़ेगा और उस पर चलना पड़ेगा, तब बचेंगे बच्चे जैसे पहले बचे थे। और अगर कोई ये सोचे कि मैं दाएँ से बाएँ से इधर से उधर से करके मैं अपनी यहाँ चलाऊँगा तो वो खुद का नुकसान तो करेगा, संघ का नुकसान भी करेगा, मैं टाइम बर्बाद करेगा। तो ये संघ के बहुत छोटे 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 से नियम हैं और ये बड़े कारगर हैं, पूरी दुनिया ने अपनाया ये नियम।
देखो, सिखों ने बहुत बाद में अपनाए, पाँच सात साल पहले। आज उनके जो नियम है वो इतने मज़बूत हैं कि वो भी वहाँ आ गए हैं कि उनकी कोई बेअदबी नहीं कर कर सकता, क्योंकि उन्होंने कहा है कि जो सामूहिक निर्णय हो गया वो माना जाएगा और पूरा सिख समुदाय मानता है। इसलिए वो बहुत कम लोग हैं, फिर भी बचे हुए हैं। दो करोड़ लोग हैं, फिर भी बचे हुए हैं और ना केवल बचे हुए हैं, वो दस साल राज कर गए। ना केवल राज करेंगे एक स्टेट में राज करते हैं, ना केवल राज करते हैं, उनकी चलती है और वो पूरी दुनिया में छा गए, क्योंकि वो इकट्ठे हुए तो वो काम करते हैं, काम करते हैं तो उनके एक दूसरे के सुख दुख में वो आते हैं। तो जो मुस्लिम कंट्री है और भारत में जो मुस्लिम लोग हैं, उनके पास कुछ नहीं है, उनके पास सिर्फ़ संघ है, कुछ नहीं है उनके पास। उनके पास तो एजुकेशन नहीं है जितनी हमारे पास है, वो हमसे भी नीचे हैं इस मामले में, मगर वो संघ में इकट्ठे हैं, इसलिए वो बचे हुए हैं। और उनकी तरफ़ कोई आँख उठा के उनको घुर्राते तो रहते हैं, मगर उनकी तरफ़ आँख उठा के देख नहीं सकता। एक आध इंसिडेंट होता है तो पूरी दुनिया उनकी आ, आ, आ जाती है उनकी सपोर्ट में। तो जितने भी ईसाई हैं, बेशक ईसाई यहाँ बहुत थोड़े से हैं, मगर वो संघ में है, बड़े संघ में है, तो उनको फ़ायदा होता है। तो हम तो दुनिया में सबसे ज़्यादा हैं, मगर हम बाबा साहब की बात नहीं मानते क्योंकि हम अकलबंद ज़्यादा हैं। तो बाबा साहब ने कहा ये जो बुद्ध है, ये प्रबुद्ध है, ये तुम्हारी रक्षा करेगा। तो लोगों को समझ में नहीं आया, लोग समझे कि बाबा साहब हमको मज़हब में लेके जा रहे हैं, रिलीजन में लेके जा रहे हैं। अरे वो ये कह के जा रहे हैं भाई, ये जो बुद्ध है ये इस देश का है, ये देसी है, इसकी कल्चर है, इसने राजा अशोक बनाया है, इसने सब सिखाया है और ये पूरी दुनिया में फैल गया, इतना अच्छा है। दुनिया में कुछ नहीं फैला, भारत से जो गया ये विश्व गुरु बन गया। तो सारी दुनिया आपको इज़्ज़त से देखती है। आप एक बार जब कहते हो कि मैं buddhist हूँ या भारत से आया हूँ तो फिफ्टी परसेंट इज़्ज़त तो फ्री में मिलती है आपको। सलाम ठोकता है जापानी आपको, सलाम ठोकता है इंडोनेशिया का आदमी आपको, सलाम ठोकता है जर्मन का आदमी आपको कि आप बुद्ध के देश से आए हो। ये बुद्ध के देश के नाम से जाना जाता है। मत अपनाओ इसको, कोई बात नहीं, पर इकट्ठे तो हो जाओ। इकट्ठे होने में क्या नुकसान है? इकट्ठे होने में तो कोई नुकसान है नहीं। तो इकट्ठे हो जाओ, हो जाओ से इकट्ठे अगर हो जाते तो बहुत लोग चिल्ला रहे हैं, इकट्ठे ऐसे नहीं होते। इकट्ठे होने के लिए आपको काम करना पड़ेगा, क्योंकि जैसा कि यहाँ पोर्टल पे लोग बताते हैं कि अभी हम वहाँ हैं, मैसेज नहीं पहुँच पाया, अभी हम इससे लड़ रहे हैं, उससे लड़ रहे हैं, तो एक एक व्यक्ति को एक एक व्यक्ति पकड़ना पड़ेगा। बहुत बड़ी मीटिंग लगाने के चक्कर में मत रहो भाई, बहुत बड़ी मीटिंग लगाने के चक्कर में रहोगे तो फेल हो जाओगे। वो नेतागिरी की मीटिंग होती है, वो बड़ी बड़ी मीटिंग में भी लगेंगी, मगर जब छोटी छोटी मीटिंग होगी, काम बूंद बूंद से घड़ा भरता है। एक साथ बाल्टी डालोगे घड़ा फूट जाएगा, क्योंकि अभी कैपेसिटी नहीं है झेलने की। अगर अभी पाँच सात सौ आदमी एक साथ आ गए तो आप उनका नाम भी नहीं पता पड़ा। या पोर्टल पे हज़ारों आदमी आए हैं, हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि हम उनके नाम पते भी लेके बात कर सकेंगे, धीरे धीरे काम चल रहा है। तो one is to one is to one, एक के साथ एक के साथ एक के साथ एक। और किसको पकड़ना है सबसे पहले, किसको समझाना है सबसे पहले? सबसे पहले अपने भाई को समझाना है, अपनी बहन को समझाना है, अपनी माँ को समझाना है, अपने पिता को समझाना है, अपने दोस्त को समझाना है, अपने रिश्तेदारों को समझाना है। इनको समझाना सबसे आसान है क्योंकि इन पे आपका विश्वास जमा हुआ है, आपकी बात मान लेंगे। जो आप पे यकीन करता है, अगर आप अच्छे हैं तो वो आपकी बात मान लेगा कि ये जो कह रहा है ठीक कह रहा है, ये अजमा क्या है।
फिर दोस्तों की बात करो, फिर उनसे कहो कि अपने रिश्तेदारों बात करो। हम सब आपस में रिश्तेदार हैं। अगर हम अपने रिश्तेदारों से रिश्तेदारों को समझाते चलेंगे तो हमें बाहर के आदमी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सारे बाहर के लोग हमारे रिश्तेदार ही हैं, वो सब जुड़े हुए हैं नेटवर्क में। कोई किसी का मौसा है, कोई किसी का फुप्पड़ है, कोई किसी का ताया है, कोई किसी का चाचा है, कोई किसी का नाना है, कोई किसी की नानी है, वो सबकी रिश्तेदारियाँ हैं। आप सिर्फ़ रिश्तेदारियों में काम करोगे, जल्दी हो जाएगा काम, क्योंकि हमारे पास में समय की बड़ी दिक्कत है। छह महीने का बहुत कीमती समय हम दे चुके हैं। अब हम ज़्यादा बहस में और भाषण में समय नहीं दे सकते। हमको बहुत तेज़ी से काम करना है और इस नेटवर्क को, चैन को आगे बढ़ाना है। तो समण संघ जीवित हो चुका है। दरअसल समण संघ कभी मरा ही नहीं, क्योंकि संघ कभी मरते नहीं है। संघ निष्क्रिय तो हो जाते हैं, मगर संघ मरते नहीं है। अगर संघ मर गया होता तो पूरी दुनिया में भिक्खु नहीं होते, भिक्खुओं का संघ चलता है, भिक्खुनियों का संघ चलता है। ये हमारा जो उपासक और उपासिका वाला, यानी साधारण ग्रस्त लोगों का जो संघ है, ये निष्क्रिय हुआ है। और निष्क्रिय क्या हुआ है, हम तो अभी भी एक साथ ही रहने वाले लोग हैं, सारे काम तो वही करते हैं हम। हम किसी का खाते नहीं, अपना ही खर्च करते हैं। हम अपना साधन अपने आप लेके चलते हैं, अपनी रोटी अपने आप ले लेके चलते हैं। हम आज भी पंचायत की बात मानते हैं, सारे निर्णय वही है, बस समझ का फेर है कि इसको पूरे देश में, पूरी दुनिया में लागू करना है। और उसके लिए हर व्यक्ति जो जहाँ है उसको वहाँ काम करना पड़ेगा, ये मानते हुए कि मैं ही संघ हूँ। यहाँ कोई आदेश नहीं मिलने वाला है, यहाँ कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता, यहाँ कोई बैंक अकाउंट नहीं है, यहाँ कोई ऐसा नहीं है कोई संविधान आने वाला है और वो संघ का संविधान सबको पढ़ाया जाएगा, रटवाया जाएगा, फिर मनवाया जाएगा, ऐसा नहीं है। हर व्यक्ति को छोटा छोटे छोटी छोटी यूनिट बनानी पड़ेंगी और वो लगातार जुड़ता रहता है, क्योंकि संघ की जो सदस्यता है वो जन्मजात होती है। जो समण संघ में पैदा हो गया, जैसे बहल साहब हैं, बहल साहब को आज तक नहीं पता होगा कि वो समण संघ के जन्मजात मेंबर हैं, मगर आज वो ये फील करते हैं कि वो समण संघ के जन्मजात मेंबर हैं और ये उनका राइट है। जब आप इसको अपने आप को जन्मजात मेंबर मान के और इसको फील करते हैं तो आपकी ताकत सौ गुना बढ़ जाती है, क्योंकि आप तो करोड़ों लोगों के हिस्सा हैं, आपका परिवार करोड़ों लोगों के साथ है। 120 करोड़ लोग तो भारत में ही हैं और जो बाहर फैले हुए हैं वो अलग हैं। इस ताकत को पहचान के अगर काम करेंगे तो हमें दो साल के अंदर अंदर हम अपने दुख दूर कर लेंगे। और अगर हम समय को देखते हुए और तेज़ी से काम नहीं करेंगे और हर व्यक्ति काम नहीं करेगा तो 200 साल में भी संघ के सारे लोग रिवाइवल नहीं हो सकते, क्योंकि नेताओं के पीछे जा जाके तो हमने सबने देख लिया सत्तर साल से नेता क्या काम करता है। नेता लोगों को इकट्ठा करता है, दस पाँच लोगों को अपना बात बताता है, एक छोटा सा गुट बनाता है, उस गुट में रह, रह, रह जाता है। एक नेता दूसरा गुट बना लेता है, चाहे वो सामाजिक है, चाहे वो राजनीतिक है, चाहे वो धार्मिक है, चाहे वो आर्थिक है, चाहे लड़कों के हैं, चाहे दलबल के हैं, कैसे भी हैं, सबके छोटे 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 नेता हैं। इनसे काम बन जाता, कोई दिक्कत नहीं थी अगर ये सारे एक साथ बैठ जाते, संघ में बैठ जाते। इनको पता ही नहीं कि संघ क्या होता है। आज भी वो संघ के कॉन्सेप्ट को जानते नहीं है। बहुत सारे लोग कहते हैं अरे वी the people समण संघ, ये भी कोई संगठन है।
ये भी कुछ है। उनका दिमाग जब खराब होता है, जब उनको ये पता चलता है, अरे ये तो पैसे नहीं लेता, अरे ये तो अपने पैसे से लोग आते हैं, ये तो खाना भी अपने लाते हैं, तो बहुतों की सिट्टी पिट्टी गुम हो गई और बहुतों की हवा खराब हो गई इस चक्कर में। और बहुत सारे लोग तो ये कहते हैं जी पैसे नहीं लेने का काम बड़ा खराब है, भाई बिना पैसे के कैसे क्रांति करोगे? भैया बुद्ध ने बिना पैसे की क्रांति की है, बाबा साहब ने बिना पैसे की क्रांति की है, साहब Kanshiram ने बिना पैसे की क्रांति की है, संत महापुरुषों ने कब पैसे बटोरे हैं, कब पर्ची लेके आए हैं, कब उन्होंने बिल्डिंगें बनाई हैं, कब उन्होंने भवन बनाए हैं, कब उन्होंने पुस्तकालय बनाए हैं। उन्होंने तो आदमी बनाए, उन्होंने तो संघ बनाया, उन्होंने तो संगति बनाई, उन्होंने तो साधु बनाए, उन्होंने तो संगत बनाई। सबका उदाहरण देख लो, किसी एक का उदाहरण बता दो जो पर्ची लेके आया हो, जिसने कहा हो जी पहले पैसे दो मुझे, पहले मैं बड़ी बिल्डिंग बनाऊंगा और मैं बहुत बड़ा भवन बनाऊंगा, फिर मैं मीटिंग करूंगा। भैया जंगल काटते थे बुद्ध और जंगल काट के मैदान में बैठाते थे और वहीं से लोगों को इकट्ठा करते करते पहले वो अकेले थे, फिर पांच हुए, फिर साठ हुए, फिर वो पचास हजार हो गए, बस ऐसे तैयार हो गए अब हमें। और एक टाइम का खाना खाते थे और वो भी पहले पढ़ाते थे लोगों को, फिर फिर खाना खाते थे। जरूरतें बड़ी कम कर दी और दो जोड़ी कपड़े रखते थे, वो भी मांगे हुए। और बुद्ध का तो पांच सौ कुलिक वो था चीवर, यानी जो उनकी चादर थी वो पांच सौ कुलिक थी। पांच सौ कुलिक क्या क्या होती है? घूरे पे कूड़े पे पड़ा हुआ जो पुराना कपड़ा है उसको उठाकर सिलते थे, उसको पांच सौ कुलिक वो बोलते हैं, चीवर बोलते हैं। वो तो कपड़ा भी वैसा पहनते थे। तो ये सारी चीजें आपको माननी पड़ेंगी और समझनी पड़ेंगी, क्योंकि इसमें कामयाबी है। बहुत बड़ी बड़ी मंच माला माइक लेके आप बड़ी बड़ी मीटिंग करके, कुर्सी लगा के, मेज लगा के, बीस लाख का टेंट लगा के समाज को गड्ढे में डालोगे। समाज के पास पैसे नहीं है भाई, उससे ज्यादा पैसे की उम्मीद मत करो और पैसा वैसा लोगों को देना भी बंद कर दो। अभी मत दो पैसा, क्योंकि पैसा देंगे तब इकट्ठे होके आओगे। जब पैसा देने के लिए मना ही नहीं है। बाबा साहब ने कहा है कि पांच परसेंट देना है, बीसवां हिस्सा देना है, देने को तैयार है, कोई दिक्कत नहीं है, आ जाओ इकट्ठे हुए सारे सारे, ले जाओ अपना पैसा, कौन मना करता है, हम तो दस परसेंट भी दे देंगे, पर इकट्ठे होके आओगे तब देंगे, अलग अलग ना दें आप किसी हालत में, क्योंकि जितना हम पैसा देते जा रहे हैं उतने ही संगठन बनते जा रहे हैं, और जितने संगठन बनते जा रहे हैं उतने ही हमारे अधिकार जाते जा रहे हैं, जाते जा रहे हैं, जाते जा रहे हैं। तो लोग कहते हैं जी ये जो संगठन है क्या ये काम नहीं करते, ये छोटे छोटे संगठन है क्या इनका होना जरूरी नहीं है? अरे भाई होना जरूरी है। हर गांव का जो संगठन है वो छोटा संगठन होता है, हर मोहल्ले का छोटा संगठन छोटा होता है, हर गली का छोटा संगठन छोटा होता है, मगर वो जुड़े हुए एक संघ में होते हैं, एक संगठन से जुड़े होते हैं, वो ब्रांच होते हैं, वो अलग अलग नहीं होते, उनके अलग अलग नाम नहीं होते, उनके अलग अलग प्रेसिडेंट नहीं होते, उनके पदाधिकारी हो सकते हैं। जैसे एक कोई पार्टी बनी और उस पार्टी ने एक संगठन, एक पार्टी बनाई, तो उस पार्टी के हजारों लाखों ब्रांच हो सकती हैं, मगर हजारों लाखों पार्टियां थोड़ी हो सकती हैं। हजारों लाखों पार्टियां तो हमें जातियों की तरह काम करती हैं, वो तो जाति हो गई हमारे लिए, जाति की तरह हमें परेशान करेंगी। तो एक संगठन हो और उसकी लाखों ब्रांच हो, ये तो ठीक है, मगर लाखों तरह के संगठन हो और उनकी अलग अलग ब्रांच हो, ये जहर है हमारे लिए, और हम इसी जहर की वजह से मरे हैं। इसलिए इस बात को समझना चाहिए कि संगठन तो बहुत बढ़िया है, मगर वो जुड़े हुए सारे एक ही जगह से होने चाहिए।
अरे इसी में दिक्कत आ रही है क्योंकि सारे संगठन के नेताओं को हमने कई बार बोला, आप भी बोल के देख लो, सब बोलो उसको, भाई इकट्ठे हो जाओ, पर वो मानते नहीं है क्योंकि क्या है कि अधिकतर वो बेरोजगार हैं, उनका खर्चा चलता है, उनका धंधा पानी चलता है। अच्छा कोई बेरोजगार भी नहीं है तो उसको बीच की कुर्सी मिलती है, मान सम्मान मिलता है, प्रधानी का चस्का है, मुख्य मुख्य अतिथि का चस्का है, माला पहनने का चस्का है, फ़ोटो खिंचवाने का चस्का है, घर में जाके बड़े शान से कहता है कि मैं तो आज वहाँ प्रधान बन के आया, आज मैं मुख्य अतिथि था, और वह मुख्य अतिथि बन के खुश हो जाता है और हमारा बेड़ा गर्क हो जाता है। वो बीमारियाँ लगी पड़ी हैं और कुछ दलाली करने के लिए आते हैं क्योंकि उनके नाम पदाधिकारी रहते हैं तो वो दलाली बन जाते हैं, तो दलाली करते हैं वो। उससे हमारा पतन बहुत ज़्यादा हो गया, हमारा फ़ायदा नहीं हुआ। जब तक हम झेल सकते थे झेल लिए, अब पानी सर के ऊपर आ गया है, अब हम मर जाएँगे, हमारे पास टाइम नहीं है। अगर संविधान चला गया हाथ से और हम इकट्ठे बात में हुए तो कौन सुनेगा हमारी? क्योंकि संविधान ही तो सुनता है। जैसे किसानों की सुनी संविधान ने, संविधान है अभी, किसान इकट्ठे होके आए तो उनके बिल वापस हो गए। दो अप्रैल अट्ठारह को हम इकट्ठे होके आए, संविधान था तो बिल वापस हुआ, और संविधान नहीं होगा तो बिल कैसे वापस कराओगे? फिर होते रहना इकट्ठे, फिर कौन पूछेगा? फिर तो राजा और राजा की प्रजा, और राजा के दरबार में तो एक ही है कि प्रजा कुछ भी करे, घंटा बजाए मारो, गर्दन काट दो, उसकी काम खत्म करो, कोई पूछने वाला नहीं, कोई अखबार नहीं लिखेगा, कोई न्यूज़ नहीं आएगी, अभी तो आ भी रही है, फिर आएगी भी नहीं। ये होता है जब संविधान नहीं होता है। इसलिए स्पष्ट रूप से यहाँ ये अच्छी तरह समझ लें कि हमारे पास टाइम शॉर्टेज है, और जैसे कि अब लोग लगे पड़े हैं, जैसे अमरोहा के अंदर कल तीन सौ आदमी इकट्ठे हो रहे हैं, जैसे बहादुरगढ़ में छब्बीस जनवरी, छब्बीस दिसंबर को इकट्ठे हो रहे हैं, जैसे छब्बीस दिसंबर को डॉक्टर इकट्ठे हो रहे हैं, फिर इंजीनियर होंगे, जैसे सुदेश कुमार तनवर जी ने एक नया कार्यक्रम स्टार्ट किया है, जो क्लब स्टार्ट किया है, शनिवार का क्लब है, हर शनिवार को इकट्ठा दिल्ली में, जैसे आज दस बार लोग इकट्ठे हुए, तो ऐसे ये काम लगातार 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 बढ़ेगा और सब लोगों को जोड़ना है और सबके साथ जुड़ना है। संघ कभी संगठन नहीं बनेगा। अगर संघ संगठन बन गया तो फिर समझिए कि हमें बचाने वाला कोई है नहीं, क्योंकि संघ के टुकड़े नहीं हो सकते और संघ एक ही होता है, संघ दस बीस भी नहीं हो सकते। जिसको आना है वो यहाँ आए, आके अपनी बात रखे, बहुमत से पास होगी तो उसकी चलेगी और बहुमत से पास नहीं होगी तो जो बहुमत का फैसला होगा वो उसे मानना पड़ेगा। इसलिए जुड़ना है और जोड़ना है, और जिद्द है जुड़ने की। जुड़ेंगे तो जीतेंगे। जहाँ जहाँ भी दुनिया में लोग जुड़े हैं वहाँ वहाँ जीते हैं। ऐसा कोई उदाहरण नहीं है कि जब लोग जुड़े ना हो और जीत गए हो, ऐसा कोई उदाहरण नहीं है। और आदमी की तो बात छोड़ो, प्रजा की तो बात छोड़ो, जानवर भी तभी जीतता है जब जुड़ता है, वरना जंगल में अकेला जानवर मारा जाता है। ये नियम है प्रकृति का। इस प्रकृति के नियम को मानते हुए जितनी तेज़ी से और जितनी जल्दी बचना है उतनी तेज़ी से उतनी जल्दी जुड़ना है। ये आपके ऊपर है कि आपको बचना है तो जुड़ना है। इसलिए ये जिद्द है और ये ज़रूरी है कि बच्चों को बचाना है तो जुड़ना है। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi Dhammam शरणं गच्छामि।
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ततियंपि संघं शरणं गच्छामि।
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु।